नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम मैथ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, पाँच हज़ार रुपये पर आठ प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष के लिए दिए जाने वाले चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर कितना है। अब देखिए, <clears throat> डिफरेंस पूछा है कि चक्रवृद्धि यानी कंपाउंड इंटरेस्ट और साधारण ब्याज यानी सिंपल इंटरेस्ट के बीच का अंतर। काफ़ी इजी है। कैसे? मूलधन कितना दिया हुआ है, पाँच हज़ार, ठीक है। पहले साल में कितना ब्याज लगेगा? पहले साल में जो ब्याज लगता है वो चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज दोनों एक जैसा ही होता है, ठीक है ना। तो आठ परसेंट के हिसाब से कितना ब्याज रहा एक साल का, पाँच हज़ार गुना आठ डिवाइड में सौ। देखिए डिवाइड में सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, पचास की आठ से गुना करूँगा तो मेरे पास आएगा चार सौ। दूसरे साल में कितना लगा, पाँच हज़ार के ऊपर चार सौ रुपये ब्याज, ठीक है। ये है अकेला साधारण ब्याज, ठीक है ना, क्योंकि जब मूल जो अमाउंट है मूलधन, उस पे जो ब्याज लगे उसको हम बोलते हैं साधारण ब्याज। और ब्याज के ऊपर ब्याज लगे यानी चार सौ का आठ परसेंट क्या होता है, बत्तीस, ठीक है। तो ये टोटल तो हो गया चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है, ये कल्ला चार सौ है साधारण ब्याज, ठीक है। तो हमसे पूछा है चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर क्या है। देखिए ये चार सौ और चार सौ जो अमाउंट है ये है साधारण ब्याज एस आई, और ये जो पूरा है चार सौ, आठ सौ और बत्तीस, आठ सौ बत्तीस ये पूरा है सी आई। दोनों का डिफरेंस निकालना है तो दोनों का डिफरेंस तो यही है, ठीक है ना। तो ये क्या आ गया डिफरेंस, तो यही हमसे पूछा था, तो ऑप्शन जो बी है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी त्रिभुज का एक कोण पचपन डिग्री है, यदि अन्य दोनों कोणों का अनुपात नौ अनुपात सोलह है तो दोनों कोणों का माप ज्ञात कीजिए। अब देखिए एक सौ अस्सी डिग्री त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होता है, एक कोण पचपन है तो बचे हुए दो कोण का योग कैसे निकालोगे, एक सौ अस्सी माइनस पचपन यानी एक सौ पच्चीस डिग्री, ठीक है। अब एक सौ पच्चीस डिग्री जो है वो रेशियो में दिया गया है कि बचे हुए दो दो कोण हैं उनका जो अनुपात है नौ अनुपात सोलह है, तो मैं इन कोणों को नौ यूनिट में मान लेता हूँ, नौ यूनिट, और ये क्या आ गया सोलह यूनिट। सोलह और नौ कितना होता है पच्चीस यूनिट, तो पच्चीस यूनिट किसके बराबर है एक सौ पच्चीस के, तो एक यूनिट की वैल्यू क्या आ जाएगी पाँच, एक सौ पच्चीस के डिवाइड में पच्चीस यानी पाँच। अब नौ रेशियो में था, इसको मैंने नौ यूनिट माना था, तो ये एंगल कितना आ गया नौ पंज पैंतालीस, और यहाँ पे सोलह पंजे अस्सी, तो जो दो एंगल आए हैं पैंतालीस और अस्सी, तो ऑप्शन जो डी है वो सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संजय और जैकोब एक ही बिंदु से विपरीत दिशाओं में सात मीटर पर सेकंड तथा पाँच मीटर पर सेकंड की गति से दौड़ना शुरू करते हैं। बयालीस मिनट बाद वे एक दूसरे से कितनी दूरी पर होंगे? देखिए ये पॉइंट है और लेफ्ट हैंड साइड में मान लीजिए संजय चल रहा है, ठीक है ना, उसकी गति क्या है, सात मीटर की दूरी तय करता है एक सेकंड में। राइट हैंड साइड में क्या है, जेकोब, उसकी दूरी क्या, सॉरी गति क्या है, पाँच मीटर की दूरी तय करता है एक सेकंड में, ठीक है। बयालीस मिनट बाद पूछा गया है कि वे एक दूसरे से कितनी दूरी पर होंगे। देखिए बयालीस मिनट बयालीस मिनट को मैं सेकंड में कन्वर्ट करूंगा, मिनट की बजाय मैंने क्या यूज़ किया, साठ सेकंड, ठीक है। तो ये कितना समय आ गया, बयालीस गुना साठ, ये सेकंड में आ गया, ठीक है। अब एक सेकंड में सात मीटर की दूरी तय होती है तो इतने सेकंड में कितनी दूरी तय होगी, सात गुना बयालीस गुना साठ, ठीक है। और यहाँ जैकोब कितनी दूरी तय करेगा, पाँच गुना बयालीस गुना साठ, ठीक है ना। इस पॉइंट से ये दूरी भी हमने निकाल ली, इस पॉइंट से ये दूरी भी हमने निकाल ली, दोनों के बीच की दूरी निकालनी है तो दोनों को जोड़ दीजिए। जब मैं जोड़ूंगा तो ये चीज़ तो कॉमन है, ठीक है, ब्रैकेट में बचेगा सेवन प्लस फाइव, तो दोनों को जोड़ेंगे बारह, यानी जोड़ कितना आया, बारह गुना बयालीस गुना साठ। ये किस में है, ये है मीटर में, लेकिन ऑप्शन देखिए किलोमीटर है, तो किलोमीटर के लिए डिवाइड करेंगे सौ से, सॉरी हज़ार से, जीरो से जीरो कैंसिल, तो बारह छिक बहत्तर, बहत्तर गुना बयालीस डिवाइड में सौ, ठीक है ना। दोनों को मैं गुना करूंगा बहत्तर को बयालीस से, तो मेरे पास आएगा तीन हज़ार चौबीस और डिवाइड में सौ, तो मेरे पास आंसर आ गया तीस पॉइंट चौबीस किलोमीटर। तो ऑप्शन जो ए है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो क्रमागत विषम संख्याओं का गुणनफल तीन सौ निन्यानवे है, इनमें से छोटी संख्या ज्ञात करें। देखिए दो लगातार जो विषम संख्याएं हैं कौन सी है, मान लीजिए एक एक है तो दूसरी कौन सी आएगी तीन, एक ग्यारह है तो दूसरी कौन सी आएगी तेरह, ठीक है ना। एक अगर x है तो दूसरी कौन सी है x प्लस दो, तो इनकी जो गुना है वो किसके इक्वल दी गई है, तीन सौ निन्यानवे, ठीक है ना। तो इनमें से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए, यानी ये x की वैल्यू हमें क्या करनी है, निकालनी है। अब मैं ऑप्शन से इस क्वेश्चन को सोल्व करता हूँ। कैसे करना है, मान लीजिए ए ऑप्शन हमारा सही है, तो छोटी संख्या क्या आई, सत्रह, बड़ी संख्या क्या आएगी? उन्नीस, ठीक है। तो इनकी गुना तीन सौ निन्यानवे के इक्वल आनी चाहिए। तो आप कैसे करोगे, इनके बीच का क्या करिए, आप बीच का नंबर ले लीजिए, सत्रह और उन्नीस का बीच का नंबर क्या होता है? अठारह, और इनकी गुना निकालने की बजाय इसका स्क्वायर कर दीजिए, ठीक है, यानी अठारह गुना अठारह, ठीक है। मैंने इसका एवरेज निकाल लिया तो अठारह आया था, अठारह का स्क्वायर तीन सौ चौबीस। आप देख सकते हो तीन सौ निन्यानवे और तीन सौ चौबीस में काफ़ी डिफरेंस है, तो मतलब ए ऑप्शन हमारा गलत हो गया। बी ऑप्शन लेता हूँ उन्नीस, तो बड़ा नंबर कौन सा आएगा? इक्कीस। दोनों के बीच का डिफरेंस जो सॉरी बीच का नंबर कौन सा है? बीस। उन्नीस और इक्कीस का बीच का नंबर बीस है, तो इसका स्क्वायर निकालता हूँ तो मेरे पास आएगा चार सौ। तीन सौ निन्यानवे और चार सौ लगभग सेम है, तो इसका मतलब जो पेयर था, दो दो क्रमागत विषम संख्याएं थी, वो उन्नीस और इक्कीस हैं। हमसे छोटी पूछी गई है वो क्या है? उन्नीस, तो ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो बिंदुओं ए तथा बी के बीच की दूरी 50 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से साढ़े पाँच घंटों में तय की गई। यदि गति 5 किलोमीटर प्रति घंटा और बढ़ा दी जाए तो कितना समय बचाया जा सकता है? काफ़ी आसान क्वेश्चन है। ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, ठीक है ना। इनके बीच की जो दूरी तय की गई है वो 50 किलोमीटर पर हावर यानी 50 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय की गई है, और समय कितना लगा? साढ़े पाँच घंटे यानी ग्यारह बटे दो हावर्स, ठीक है ना, इलेवन बाई टू हावर्स, ठीक है। तो गति का फॉर्मूला होता क्या है? दूरी बटे समय। आपको दूरी निकालनी है जबकि गति और समय दी गई है, ठीक है ना। तो इस समय को यहाँ मल्टीप्लिकेशन में ले जाइए, तो दूरी कैसे निकालोगे? गति की समय के साथ गुना, गति की समय के साथ गुना करो, पचास गुना ग्यारह बटे दो, तो दो पे कैंसिल होगा पच्चीस, पच्चीस को ग्यारह से गुना करेंगे दो सौ पचहत्तर किलोमीटर, यानी ए से बी तक जो पॉइंट है उनके बीच की दूरी है दो सौ पचहत्तर किलोमीटर। अब बोला क्या गया है, यदि गति पचपन सॉरी पाँच किलोमीटर बढ़ा दी जाए, पहले पचास थी अब पचपन हो गई, तो अब हमें बताना है कितना समय बचाया गया। पहले टोटल समय निकालते हैं। देखिए अब जो गति क्या होगी, पहले पचास थी, अब गति क्या है पचपन। अब हमारे पास गति भी है, दूरी भी है, हमें समय निकालना है। समय कैसे निकालोगे? समय होता है दूरी जो कि दो सौ पचहत्तर है डिवाइड में गति जो अब पचपन हो गई है। समय कैसे निकालोगे? तो पचपन गुना ये पचपन से कैंसिल होगा डायरेक्ट, तो कितना आएगा पाँच, ठीक है ना। तो अब समय कितना लगा? पाँच घंटे, ठीक है ना। पहले समय कितना लग रहा था? पाँच घंटे तीस मिनट, अब कितना लग रहा है? पाँच घंटे। तो बचत कितने समय की हुई? तीस मिनट की।
तो ऑप्शन जो डी है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स वाई जेड एक काम 18 दिन में समाप्त करते हैं। यदि एक्स अकेला उसी काम को 36 दिन में समाप्त कर सकता है और वाई उसी काम को 60 दिन में समाप्त कर सकता है, तो जेड अकेला उसी काम को कितने दिन में समाप्त करेगा? ठीक है ना। तो एक्स वाई जेड काम को कितने दिन में करता है? 18 दिन में। राइट हैंड साइड में मैं टोटल टाइम लिख रहा हूँ, मिडल में टोटल वर्क और राइट हैंड लेफ्ट में क्या है, यूनिट वर्क, यानी एक दिन का काम। तो तीनों मिलके 18 दिन में काम करते हैं। एक्स अकेला जो है काम को कितने दिन में करता है? 36 दिन में। और वाई कितने दिन में करता है? 60 दिन में। ठीक है, हमें निकालना है जेड कितने दिन में करेगा। तो करिए क्या, 18, 36 और 60 का एलसीएम ले लीजिए जो कि 180 है। ठीक है, अब एक्स वाई जेड जो है 180 यूनिट काम 18 दिन में करते हैं, तो वो एक दिन में कितना करेंगे, 180 के डिवाइड में 18, तो आ गया 10। तो एक्स वाई जेड एक दिन में 10 यूनिट काम करते हैं। अब एक्स जो है अकेला जो 180 यूनिट काम 36 दिन में करता है, तो वो एक दिन में कितना करेगा, 180 डिवाइड में 36 यानी 5 यूनिट। वाई क्या है, 180 यूनिट वर्क है और वो 60 दिन में काम करता है, तो एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, 180 के डिवाइड में 60, 3 यूनिट। तो अब देखिए x 5 यूनिट काम कर रहा है, y 3 यूनिट, तो z कितना करेगा एक दिन में, 10 माइनस एट यानी 2 यूनिट। अब z एक दिन में 2 यूनिट काम करता है, काम है 180 यूनिट, हमें निकालना है कितने दिन में काम करेगा, तो वो कैसे आएगा, 180 के डिवाइड में 2 यानी 90 यूनिट। तो ऑप्शन जो, सॉरी यूनिट नहीं है, दिन, 90 दिन, तो ऑप्शन जो बी है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैंतालीस रुपये वर्ग मीटर की दर से एक पैंसठ डेसीमीटर गुना तीस डेसीमीटर वाले कमरे को ढकने की लागत ज्ञात करें। ठीक है ना, तो एरिया क्या निकालोगे, ये जो डायमेंशन दी गई है इसका एरिया निकालिए। पहले तो मैं बता दूं कि एक डेसीमीटर बराबर होता है पॉइंट वन मीटर के, तो पैंसठ डेसीमीटर किसके इक्वल होगा, सिक्स पॉइंट फाइव मीटर के, और तीस डेसीमीटर किसके इक्वल होगा, तीन मीटर के। तो एरिया क्या आ जाएगा, दोनों की गुना कर दीजिए, छः तीन अठारह और फिर पाँच के साथ वन पॉइंट फाइव यानी उन्नीस पॉइंट फाइव मीटर स्क्वायर क्या आ गया एरिया।
ठीक है, और 19.5 मीटर स्क्वायर एरिया आ गया, तो एक मीटर स्क्वायर पर खर्च कितना है, पैंतालीस रुपये। तो कुल खर्च कितना आएगा, कुल खर्च कैसे निकालोगे, पैंतालीस गुना उन्नीस पॉइंट पाँच। अब अगर मैं मोटा मोटा रफ कैलकुलेशन करूं, मान लीजिए ये बीस है और ये है पैंतालीस, पैंतालीस की बीस के साथ गुना करूंगा तो मेरे पास नौ सौ आएगा, ठीक है। लेकिन ये तो उन्नीस पॉइंट पाँच था, लेकिन मैंने इसको बीस माना, तो हमारा जो आंसर है वो नौ सौ के आसपास है। ये तो बहुत ज़्यादा है, आठ हज़ार सात सौ पचहत्तर, तो डी ऑप्शन गलत। ये बहुत कम है, सतासी पॉइंट पचहत्तर, ये भी गलत। ये है सतासी हज़ार सात सौ पचास, ये भी गलत। ये देखिए आठ सौ सतहत्तर है जो नौ सौ के आसपास है, तो ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जय और जोई की आयु का अनुपात पाँच अनुपात दो है, उनकी आयु का योग तिरसठ है, नौ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात कितना होगा। देखिए ये जय है, ये जोय है, ठीक है ना, तो उनकी आयु का अनुपात कितना है, पाँच अनुपात दो, ठीक है, तो दोनों का अनुपात इतना है, तो आप इन्हीं को उनकी एज मान लीजिए पाँच यूनिट और ये क्या आ गई दो यूनिट, ठीक है, तो दोनों को जोड़ोगे तो क्या आएगा, पाँच और दो सात यूनिट। सात यूनिट किसके इक्वल आ जाएगा, जो कि तिरसठ के इक्वल दिया हुआ है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आई, नौ, तिरसठ के डिवाइड में सात यानी नौ। अब जय की जो एज थी पाँच यूनिट थी, एक यूनिट की वैल्यू नौ है, तो एज कितनी आई, नौ पंच पैंतालीस, और जोई की एज कितनी आई, नौ दूनी अठारह वर्ष। अब बोला है कि नौ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात कितना होगा, नौ वर्ष बाद नौ जोड़ दीजिए कितना आया चौवन, नौ जोड़िए यहाँ पे कितना आया सत्ताईस, तो इनका रेशियो निकाल लीजिए, सत्ताईस एकम सत्ताईस, सत्ताईस दूनी चौवन, तो रेशियो आ गया टू रेशियो वन, तो ऑप्शन जो बी है वो सही आंसर है।